धमाल परफॉर्मेंसेस जो हैं वो देखने जा रहे हैं। ऐसे ऐसे कलाकार आज हमारे बीच में आएंगे जो अंतर्राष्ट्रीय कलाकार हैं। उनका हमारे बीच में होना बहुत बड़ी बात है और बहुत आनंद का दिन रहेगा आज आपका। भले ही हम थोड़े से आतंकित से हैं इन दिनों, क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर फिर से आ गई है और थोड़ा डर है, हमें संशय है और धारा 144 भी लागू कर दी गई है। तो इन सब बातों के मद्देनज़र आप सभी से दरख्वास्त बस इतनी सी है कि हम कोविड से बचने के लिए जितने भी नियम हैं उन सभी का पालन करेंगे। पहली बात तो <clears throat> हम जो है सैनिटाइजर का इस्तेमाल और मास्क का इस्तेमाल, साथ ही साथ जब हम यहाँ बैठे सभागार में तो एक कुर्सी छोड़ करके एक पर बैठे। मुझे पता है हम भारतीयों को बिल्कुल मज़ा नहीं आता जब तक साथ बैठ के बातें ना की जाएं और हर एक उस पे साथ में चलता ना रहे संवाद। अरे कितना अच्छा किया है, ये तो ऐसे ही कर रहे हैं ना, वो वाली बातचीत नहीं होती तो मज़ा नहीं आता। लेकिन क्या करें, मजबूरियां हैं तो हमें निभानी होंगी। ये हम कल भी कहना चाह रहे थे आपसे, पर अचानक से आयोजन पूरा उस पर पहुंच गया। लेकिन <clears throat> ये कुछ चीज़ें हैं जो अपरिहार्य हैं आज के दौर में, बहुत ज़रूरी हैं, हमें इनका पालन करना ही करना चाहिए हर हाल में। तो अपनी सखियों को छोड़ दें और आप अपने मित्रों को छोड़ दें। बहुत दूर नहीं है, आप थोड़ा सा तेज बोलेंगे तो सुनेगा उनको ना। एक कुर्सी छोड़ करके एक पर बैठ जाएं। इतना बड़ा सभागार है आपके लिए, देखिए पीछे भी कितनी कुर्सियां इंतजार में हैं। एक चेयर छोड़कर एक पर किसी भी सूरत में इकट्ठे नहीं बैठना। हाँ, उस चेयर का इस्तेमाल ये बढ़िया है कि बैग रख लें अपने, तो आपके हाथ फ्री हो जाएंगे। बिल्कुल ये बढ़िया इस्तेमाल है। अब आप कहेंगे कि बड़ी तकलीफ दे दी। तकलीफ में मुझे एक शेर याद आ गया तो मैं बता ही देती हूँ। गमों की बात करते हैं हम, दर्द की जब बात करते हैं तो उसी पर कहती हूँ कि अगर वो पूछ ले हमसे तुम्हें किस बात का गम है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत प्यारा शेर है। अगर वो पूछ ले हमसे तुम्हें किस बात का गम है, तो फिर किस बात का गम है अगर वो पूछ ले हमसे। तो अगर वो पूछ ही लें तो फिर क्या गम है। और आपका गम तो हम बिना बताए समझ रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं। हाँ, बात करने की छूट है आपको, लेकिन मुझे इतना यकीन है कि जब कार्यक्रम शुरू होगा ना तो आप खुद ही बात नहीं करोगे, इतना डूब जाओगे ना कार्यक्रम में। मुझे पता है आपकी क्या हालत होती है। तालियाँ बजाने का तो होश आपको आता नहीं है बहुत देर तक भी, है ना? तो <laughs> मैं सारा समझ रही हूँ मनोविज्ञान आपका, चिंता न करें। और इसीलिए जो है मुझे जगाना पड़ता है बार बार, तालियाँ बजाइए, तालियाँ बजाइए। अब देखिए कितनी चमक है आज चेहरों पे, मुझे तो बहुत ही ऐसे ऐसे दिप दिप करते चेहरे नजर आ रहे हैं, है ना? क्योंकि तालियाँ बजा बजा के बजा बजा के ब्लड सर्कुलेशन दौड़ा रखा है हमने पूरा। <laughs> तो एक बार जोरदार तालियाँ बजा दीजिए हाथ खड़े करके। वाकई एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज होती है ये, अपने आप को एकदम से वार्म अप करने के लिए। और <clears throat> हाँ, ये भी आवाज भी आनी चाहिए ताली की। और तालियाँ बजाने के भी कई स्टाइल होते हैं, कई तरह के अंदाज होते हैं। बजा बजा के देखते रहिए, प्रैक्टिस करिए, जो सबसे अच्छा लगेगा ना वही बजाएँगे। और सब सब मिलकर के जब ऐसे बजाते हैं तो और भी मजा आता है। बजा के देखिए एक बार, थोड़ा आज यही प्रैक्टिस हो जाए। आय हाय, क्या बात है। कल कल संतोष जी के सामने यही तालियाँ चाहिए थी। क्या समा बनता है। अरे वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो देखिए हम समय का सदुपयोग कर रहे हैं, जितना समय हमारे पास है उतनी देर हम यही प्रैक्टिस कर लेते हैं। जो भी नए लोग भी आए हैं उन्हें बता दें, ये दो इकट्ठे क्यों बैठे हैं भाई, बच्चों को भी अलग कीजिए। सोशल डिस्टेंसिंग मतलब सोशल डिस्टेंसिंग, बच्चों को तो ज्यादा ध्यान से रखने की जरूरत है। हाँ, अब ये भी बात है कि सोफों पर कैसे होगा, कुर्सियों पर तो कर लेंगे। तो भैया सो, सोफे पे तीन की जगह दो ही लोग बैठे, एक उस कोने में और एक उस कोने में, <laughs> और बिल्कुल अलग-अलग रह करके बातें करें बिल्कुल ना। और एक बार मैं चाहूँगी, जैसे मैंने अभी-अभी आप सबको तालियाँ बताई ना बजानी, गगन जी के लिए बजा दीजिए। कमाल की तस्वीरें ये ले रहे हैं। आहा, क्या बात। आज हम ऐसे ही बजाएँगे तालियाँ जितनी बार बजाएँ। आपने हाथ क्यों बाँध रखे हैं जी, क्या हुआ, बजाइए। हाँ, क्या संगीत है ना, इसका भी अपना ही आनंद है। क्या बात है। आप भी बजा लीजिए मैम, ये एक्सरसाइज करवा रहे हैं हम। ये जो ध्वनि निकलती है ना, वो आयोजन को गरिमा देती है, इसीलिए तालियाँ बजवाई जाती हैं। इसके पीछे आपने ध्यान नहीं किया, हमारी जितनी भी रस्में हैं ना उनके पीछे धार्मिक और पौराणिक कारण बहुत महत्वपूर्ण है। <clears throat> जब बच्चा होता है तो वो जो तालियां बजाते हुए आते हैं उसके पीछे बहुत गहरा पुनीत और पावन वो है, आशीर्वाद के स्वर फूटते हैं ताली के उससे। ये बहुत जरूरी चीजें हैं। तो आ, हम भूल जाते हैं, लेकिन हम इतनी भाग दौड़ में यार कौन ताली बजाए, छोड़ो ना, वाह वाह कर दिया बस बहुत है, है ना। लेकिन ताली का अपना आनंद है बजा के। आज हमें वैसे मुझे परसों प्रैक्टिस करानी चाहिए थी ना, नहीं कल सुबह, परसों तो हम <laughs> आयोजन ही नहीं शुरू हुआ था, कल सुबह करनी चाहिए थी, फिर शाम को बजाते हम। तो अब जो है थोड़ी ही देर में हम कार्यक्रम शुरू करेंगे, बस इंतजार है हमारे गणमान्य व्यक्तित्व हमारे बीच में आ जाएं और कमाल की प्रस्तुतियां। सबसे पहले तो जिनकी प्रस्तुति होगी नम्रता राय जी, अद्भुत व्यक्तित्व हैं, अद्भुत शख्सियत हैं, बाकमाल व्यक्तित्व है उनका, और वो जो हैं एक बिल्कुल अलग और नए अंदाज की प्रस्तुति आप सभी के सामने रखेंगी। और उसके बाद जो है कालबेलिया डांस भी होगा, गुजरात से डांडिया भी आएगा, पंजाब से भांगड़ा भी आएगा और गिद्दे का भी स्वाद लेंगे, बिल्कुल आनंद लेंगे। और फिर चलेंगे ब्रज की ओर, क्योंकि होली आ रही है तो होली कैसे ना मनाएं, तो फिर फूलों वाली होली भी खेलेंगे। तो चिंता मत कीजिए, बहुत आनंद आने वाला है। तो आप लोग जो है लगातार बने रहें, जुड़े रहें। मिलते हैं after a short break. Okay जी हाँ, शुक्रिया। यहाँ पर एक बार फिर से एकत्र हैं उतनी ही ऊर्जा के साथ और उतने ही आनंद के साथ और पूर्णतः आनंदित होने के लिए। बस एक विनम्र आग्रह है, अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप सभी से किया कि कोविड 19 के खतरों को भांपते हुए हम जो है खुद से खुद से कुछ नियमों का पालन करेंगे। देखिए, बाध्यता नहीं होती है, लेकिन हमारी नैतिक जिम्मेदारियां होती हैं। तो मेरा आग्रह है कि हम एक सीट छोड़कर एक पर बैठेंगे, एक सीट छोड़कर एक पर बैठें सभी। पीछे तीन लोग इकट्ठे बैठे हैं। हाँ, मैं समझ गई, आप जो हैं सास हैं, शायद वो बहू हैं और वो पतिदेव हैं, लेकिन अलग-अलग बैठिए जी। परिवार में तो आप इकट्ठे बैठते हैं, यहाँ थोड़ा सा नियम है, कायदे कानून है, अच्छा लगता है। हम अगर बारीक चीज़ें हैं और बारीक बातों के निर्वहन से बहुत बड़ी-बड़ी त्रासदियों से बचा जा सकता है, बहुत बड़े-बड़े संकट से बचा जा सकता है। साथ ही साथ जो है मास्क का इस्तेमाल संभव हो सके तो अगर कोई परेशानी ना हो आपको तो वो ज़रूर करें और <clears throat> दूरी बनाए रखें। दिलों में दूरियां नहीं होनी चाहिए, लेकिन शारीरिक दूरी जो है वो निभा लेंगे तो हम कोरोना से बच जाएंगे निश्चित तौर पर। और अब जो है हिंडन महोत्सव के दूसरे दिन की इस दूसरे सत्र में, यानी कि सुबह का सत्र जो है संपन्न हो चुका है और अब जो है ये द्वितीय सत्र है आज का। इस सत्र में अभी हमारे बीच में उपस्थित हैं आदरणीय श्री कृष्णबीर सिंह जी, जो कि पूर्व विधायक हैं, गढ़ अध्यक्ष, जोरदार तालियों से, जैसे मैंने बताया तालियां हम वैसे बजाएं। क्या बात। और हमारे साथ में उपस्थित हैं श्री देवेंद्र हितकारी जी, जो कि श्री अनिल अग्रवाल जी, जो कि सांसद है भारत सरकार, उनके सांसद प्रतिनिधि हैं राज्यसभा से। हाँ, गड़बड़ा ना जाए मेरी तालियां ना।